सभी को नमस्कार। आज हम सीखेंगे कि माई स्कूल ऐप पर आपने टाइम टेबल को अपलोड कैसे करना है। अभी मैं माई स्कूल ऐप के होम पेज पर हूँ। एस जी टी बी स्कूल का जी होम पेज है। तो सबसे पहले आप टीचर पैनल के अंदर जाओगे। टीचर पैनल के अंदर यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आपको दिख रही है टाइम टेबल की। तो टाइम टेबल पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने टाइम टेबल पर क्लिक किया तो मेरे पास डैशबोर्ड आ गया टाइम टेबल का, जिसके अंदर upload time table, adjustment make, make adjustment, adjustment report, class wise time table and teacher wise time table के ऑप्शन पड़े हैं। और सबसे पहला हमारा काम है टाइम टेबल को अपलोड करना। ठीक है, तो अपलोड टाइम टेबल करने से पहले आपको सभी टीचर की कैटेगरी और उसकी टाइप उसको सेट करना है। उस बात के लिए हम दोबारा फिर होम पेज के ऊपर जाएंगे। होम पेज में टीचर पैनल के अंदर यहाँ पे एडिट ऑप्शन में जाओगे आप। एडिट ऑप्शन के अंदर बिल्कुल लास्ट ऑप्शन है एडिट स्टाफ एंड कैटेगरी। ठीक है, इस चीज़ को हम अपलोड क्यों कर रहे हैं, अपडेट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जब हम टीचर को रजिस्टर करते थे पहले, तब हम उनकी कैटेगरी और टाइप को सेट नहीं करते थे, जो कि बाद में मैंने ऐड कर दिया है। कैटेगरी का मतलब कि टीचर किस कैटेगरी का है, वो कहाँ से लेकर कहाँ तक क्लासेस को पढ़ाता है। जैसे मैं कोई भी एक ड्रॉप डाउन खोलता हूँ, ए, एक से लेकर दो तक, एक से लेकर चार तक, एक से लेकर पाँच तक, छः से आठ, छः से दस, नौ से दस, ठीक है, और दस से बारह, नौ से बारह, और C, C means common category का है कि उसको हम ऊपरली क्लासेस भी दे देते हैं, नीचे वाली क्लासेस भी दे देते हैं अकॉर्डिंग टू नीड। ठीक है, तो हमने टीचर की कैटेगरी को सेट करना है। उसके बाद टाइप, टाइप के अंदर आता है कि वो टीचिंग में है, नॉन टीचिंग में है, क्योंकि जहाँ पे टाइम टेबल के अंदर सारे के सारे जितने भी एज ए टीचर हमने इसके अंदर रजिस्टर कर रखे हैं, सारे के सारे जो स्टाफ है हमारा वो शो होगा। लेकिन टाइम टेबल के लिए हमें सिर्फ टीचिंग स्टाफ की आवश्यकता है, इसलिए हमें उसकी टाइप कि वो टीचिंग में है कि नॉन टीचिंग में है ये भी सेट करना है, क्योंकि टाइम टेबल में फिर वही स्टाफ को फैच किया जाएगा जो टीचिंग में होगा। ओके, तो यहाँ से आप जैसे टीचिंग पे आ गया, उसके बाद एक से चार ये सेट कर रखा है पहले ही सभी का। ठीक है, अगर आपने इसको कोई भी अपडेशन करनी है तो पहले सेव करोगे, उसके बाद आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगी सबमिट की, तो आपने सबमिट करना है डाटा। ये ऑलरेडी कर चुके हैं आप। उसके बाद मैं ऊपर क्लिक करता हूँ, होम पेज पर आता हूँ। होम पेज के अंदर टीचर पैनल में हम जाएंगे टाइम टेबल पर।
टाइम टेबल में टाइम टेबल को अपलोड करना है। अपलोड टाइम टेबल में सबसे पहले हम कोई भी टीचर सेलेक्ट करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अंजना नाम सेलेक्ट किया, जैसे ही मैंने अंजना नाम सेलेक्ट किया तो इसकी कैटेगरी इसने अपने आप उठा ली, क्योंकि हमने उसको पहले ही सेट कर दिया था। कहाँ से सेट किया था? टीचर पैनल में एडिट ऑप्शन के अंदर सिर्फ, अ, बिल्कुल लास्ट ऑप्शन थी update category and type of teachers. Okay, उसके बाद सब्जेक्ट लेना है कि वो कौन से सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं। मैथ्स ले लिया जैसे, क्लास कौन सी है उनकी, ठीक है, यहाँ से कोई भी क्लास आपने सिलेक्ट कर लेनी है। मैंने सिलेक्ट कर ली सेकंड। फिर उसका सेक्शन कौन सा है, सेक्शन है ए, ए सेक्शन को पढ़ाते हैं, सेकंड ए को। पीरियड कौन सा है, फर्स्ट पीरियड है। कितने डे पढ़ाते हैं वो, एक से लेकर छः तक। देखो इसको खोलता हूँ मैं, एक से लेकर छः तक मतलब डेली उनका पीरियड लगता है। एक से तीन तक मतलब पहले तीन दिन लगता है। चार से छः तक मतलब लास्ट वाले तीन दिन लगता है। जीरो, जीरो का मतलब उनका पीरियड ये वाला फ्री है। ओके, तो यहाँ हम एक से छः ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड है, तो इसको मैं सबमिट करता हूँ। जैसे ही मैं सबमिट करता हूँ तो नीचे देखें हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन पड़ी हैं, दो टेबल्स पड़े हैं। ऊपर वाले टेबल के अंदर हमने जो टीचर सेलेक्ट किया है, जैसे अंजना सेलेक्ट की है तो अंजना के ही पीरियड आते जाएंगे, और जो नीचे वाला टेबल है उसके अंदर टोटल जितने भी पीरियड अब तक सेट हुए हैं, ठीक है, वो शो होंगे। अगर आपने कोई पीरियड गलत लग गया तो यहाँ से आप इसको डिलीट कर सकते हो। ओके, तो जैसे मैं यहाँ पे डिलीट करता हूँ इसको, ये मैंने डिलीट कर दिया। अब ये तो आपको पता चल गया कि आपने टाइम टेबल को अपलोड कैसे करना है, ठीक है। अगर किसी टीचर का पीरियड डेली है तो आप एक से छः वाली सिलेक्ट करोगे ऑप्शन डेज में। अगर पहले तीन दिन है तो एक से तीन वाली करोगे, लास्ट के तीन दिन है तो चार से छः वाली करोगे। अब जीरो का क्या पर्पज है, जैसे ही आप उसकी क्लास को, मान लो किसी का पीरियड फ्री है, यहाँ पे सभी टीचर एक बात का ध्यान रखें कि हमने सभी टीचर के फ्री पीरियड को भी अपलोड करना है, तभी हम एडजस्टमेंट कर पाएंगे, तभी इसको पता चलेगा कि किस टीचर का कहाँ पे पीरियड फ्री है, ठीक है। तो अंजना मैडम का जैसे मैथ्स सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हम मैथ्स ही रहने देते हैं, पीरियड मैंने ले लिया सेकंड, सेकंड पीरियड मान लो इनका फ्री है, तो मैं यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करता हूँ, ऊपर देखें बिल्कुल ऊपर फ्री। जैसे ही मैंने क्लास को फ्री सेलेक्ट किया, इसने सेक्शन को भी फ्री ले लिया और डेज भी जीरो अपने आप शो कर दिए, ठीक है। तो पीरियड सेकंड था, सेक्शन फ्री है, क्लास भी फ्री हो गई उसकी, डेज इसके ऑटोमेटिकली जीरो आ गए, मतलब किसी भी दिन इसका पीरियड नहीं है। तो सबमिट किया मैंने, जैसे ही मैं सबमिट किया तो ये देखिए अंजना मैडम का पीरियड, सेकंड पीरियड, यहाँ पे डेज जीरो, ठीक है, कोई भी दिन इसका पीरियड नहीं लगता, क्लास और सेक्शन दोनों फ्री के कैटेगरी में आ गए हैं। इसी तरह करके आपने सारे टाइम टेबल को यहाँ से सेट कर देना है। अगर मैं यहाँ पे किसी और टीचर का नाम सिलेक्ट कर लेता हूँ तो देखिए डिम्पल यहाँ है, इनका कोई भी पीरियड अभी तक सेट नहीं हुआ है, तो इसलिए इसका डिम्पल वाला टेबल यहाँ पे शो नहीं हुआ। अगर मैं दोबारा अंजना को सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए अंजना के जितने भी पीरियड हमने सेट की है वो ऊपर वाले टेबल के अंदर आते जाएंगे। ठीक है, सेकंड पीरियड हमने अंजना का सेट किया था तो ऊपर वाले टेबल में आ गया। फर्स्ट पीरियड अगर हमने सेट करना है तो देखिए मैंने साइंस ले लिया, सब्जेक्ट आप जो भी ये पढ़ाते हैं उस सब्जेक्ट को, उस क्लास को, वही सब्जेक्ट आपने यहाँ पे चूज कर लेना है। ठीक है, मैंने ले लिया थर्ड सेक्शन, ले लिया मैंने बी। ठीक है, फर्स्ट पीरियड डिलीट मार दिया था मैंने। ठीक है, थर्ड बी में फर्स्ट पीरियड छः दिन लगता है, साइंस पढ़ाते हैं जी, सबमिट किया तो देखिए अभी तक हमने इनके दो पीरियड को सेट किया है। ठीक है, एक थर्ड बी में जो फर्स्ट पीरियड अभी सेट किया, एक फ्री पीरियड था इनका सेकंड वाला। इस तरह करके आप पूरे टाइम टेबल को अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपने एडजस्टमेंट कैसे लगानी है। ठीक है, अगर कोई टीचर छुट्टी पे है तो। उम्मीद है आप सभी को टाइम टेबल को अपलोड करना आ गया होगा। धन्यवाद।